आइए चोला इन्वेस्टमेंट इसके आने वाले नतीजे आइए जानते हैं वरुण के साथ। वरुण, अब तक तो ज्यादातर एनबीएफसी के नतीजे बढ़िया रहे हैं, चोला की परफॉर्मेंस कैसी रहेगी?
देखिए दीप, वैसे तो अच्छे रहेंगे नतीजे, सिर्फ एक दिक्कत की बात है नेट इंटरेस्ट मार्जिन, शायद वहां पे एक दबाव हो सकता है। पहले आपको नतीजे बता देता हूं। एनआईआई जो है उसमें साढ़े चौदह परसेंट की बढ़ोतरी का अनुमान है, चौदह सौ पचास करोड़ पे आएगा। मुनाफा जो है करीब 80 परसेंट बढ़ने वाला है, 327 करोड़ से बढ़कर ये 590 करोड़ पे आएगा। देखिए साल दर साल डिसबर्समेंट ग्रोथ जो है वो काफी बेहतर रहेगी, एयूएम में करीब करीब 20 परसेंट के आसपास की ग्रोथ होगी और साल दर साल नहीं तिमाही तिमाही भी अगर आप देखेंगे तो वहां पे भी अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने मिलेगी। दिक्कत यह है कि ऑपरेटिंग कॉस्ट जो है वो बढ़ने वाला है और क्रेडिट कॉस्ट जो है सभी कंपनियों का लगातार बढ़ा है, इस कंपनी का भी बढ़ेगा, लेकिन साथ ही साथ ऑपरेटिंग कॉस्ट भी बढ़ रहा है। इसके लिए बाकी कंपनियों में आपने देखा कि मार्जिन जो थे नेट इंटरेस्ट मार्जिन उनमें स्थिरता थी, यहाँ पे नेट इंटरेस्ट मार्जिन में थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है, 7.8 परसेंट से गिर के करीब 7.4 परसेंट पे आएंगे। तो केवल एक नेट इंटरेस्ट मार्जिन है जो शायद थोड़ा दिक्कत दे, बाकी अगर आप देखेंगे तो एनआईएम और मुनाफे में अच्छी बढ़त होगी।
बिल्कुल, तो निम्स और मुनाफे दोनों में अच्छी बढ़त दिखेगी। शायद नेट इंटरेस्ट इनकम ये थोड़ी सी आपको मूव करते दिखे। चलिए नजर आएगी चोला इन्वेस्टमेंट जो आपके रेडार पर रहना चाहिए, बट बाजार में जो फ्रेश खरीदारी आ रही है उसी पर आप पूरा एक्शन रखिए।